नमस्कार आप देखने हैं मुद्दा मैं हूँ आपके साथ अक्षै दोहजार उन्नीस लोकसभा चुनाव के लिए पच्छी में उत्तर प्रदेश के मेरट से चुनावी अभ्यान का अगास करते हुए प्रधान मंत्री मोदी ने वेपक्ष पर आज जम कर हमला बोला कॉंग्रेस सद्धक्ष राहूल गांदी के चौकीदार के तंज को बहाना बनाते हुए प्रधान मंत्री ने कॉंग्रेस समेथ पूरे विपक्ष को घेरा प्रधान मंत्री ने दो टूप का कि मैं चौकीदार हूँ और चौकीदार कभी नाइंसाफी नहीं करता मोधी ने कहा कि मैं अपना हिसाब तो दूँगा लेकिन सबका हिसाब लूँगा भी शाराना अंदाज में प्रधान मंत्री ने कहा हिसाब तो होगा सबका होगा लेकिन बारी बारी से होगा प्रधान मंत्री ने खुद को चौकीदार बताते हुए एर स्ट्राइक के बहाने भी कॉंग्रेस को गिरने का प्रियास किया प्रधान मंत्री ने कहा कि जमीन हो आस्मान हो या फिर अंतरेक्ष सर्जिकल स्ट्राइक का साहस आपके इसी चौकिदा की सरकार नहीं किया है वैसे अंतरिक्ष में भारत की मिशन शक्ति की सफलता के बाद कैसे है राजनेतिक आरोफ प्रत्यारों का दोर भी शुरू हो चुका है इस पर भी बात करेंगे सबसे पहले एक रिपोर्ट देखते हैं फिर उसके बाद चार्चा की शुरूआद भी करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को मिशन 2019 की शुरूआद कर दी है प्रधान मंत्री ने इसके लिए पश्ची में उत्रप्रदेश के मेरट को चुना जहां से पूरे यूपी को मैसेज देने की कोशिश है लोगसबा चुनाव के पहले चरण में उत्रप्रदेश की आठ सीटों पर मतदान होना है इसमें मेरट, बिजनौर, खैराना, सहारनपुर और मुजफ़र नगर जैसी एहम सीटें शामिल है इन सीटों में अधिक्तम सीटों पर 2014 में बीजेपी ने जीत हासल की थी पीएम मोदी ने रैली को समबोधित करते हुए कहा कि देश मन बना चुका है कि एक बार फिर मोदी सरकार बनने जा रही है मौके पर मौजूद लोगों की ओर इशारा करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि ये जनसलाब 2019 का जनादेश है 2019 का जनादेश देखना हो वो इस जनसलाब को देख सकता है भारत मन बना चुका है देश में फिर एक बार बनने जा रही है प्रधानमंद्री ने कहा कि हमारा विजन एक ऐसे नए भारत का है जो अपने गौरवशाली अतीत के अनुरूप ही वैभवशाली होगा एक ऐसा नया भारत जिसकी नई पहचान होगी जहां सुरक्षा, सम्रिधी और सम्मान के संसकार होगे मुख्य विपक्षिदल कॉंग्रस पर निशाना साधते हुए पियम मोदी ने कहा कि जहां आज एक तरफ नए भारत के संसकार है तो दूसरी तरफ वन्शुवाद और भ्रष्टाचार का विस्तार है एक तरफ दमदार चौकिदार है तो दूसरी तरफ दागदारों की भरमार है राहुल गांधी की प्रस्तावित नयाय योजना का जवाब देते हुए प्रधान मंत्री ने कहा कि जो बैंक खाता नहीं खुलबा सके आज वो पैसे की बात कर रही है उदर मिशन शक्ति को लेकर भी राजनीती तेज हो गई है पीएम मोदी के संबोधन के बाद सरकार के तमाम मंत्री इसे भुनाने की कोशिश में लग गए है वही विपक्षी नेताओं ने वैज्यानिकों को बधाई तो दी लेकिन पीएम पर निशाना साधा यह तो क्रेडिट पंडिन जावरला लेहरुजी को जाना चाहिए जो डियार डियों इसको स्तापना की और सर विक्रम सारावाई ने इसको आगे बढ़ाया हमारे विज्यानिकों की इच्छा रही थी और उनका कहना था कि उनके पास ये शमता है और भारत सरकार हमें अनुमती नहीं देती है और जो मेरे कुछ कॉंग्रेस के मित्र खुद की पीट थपतबा रहे हैं वो याद रखें कहानी है उसके फुट्प्रिंट्स बहुत लंबे हैं और कही न कहीं जूटके फुट्प्रिंट्स मिल जाते हैं हमें और आपको तो ऐसा लगा कि नजाने क्या बात टीवी से आएगी लेकिन देखो चिनाओ सर पर है उस समें भी धोका टीवी से दिया जा रहा है मिशन शक्ते की सफलता पर अमेरिका ने कहा कि वह भारत के साथ अंतरिक्ष में सुरक्षा को लेकर गठ जोड समेथ तकनी की सहयोग जारी रखेगा हना कि अमेरिका ने ये भी कहा कि अंतरिक्ष में मलबा फैलने और प्रदूशन की आशंका है जिस पर हम नजर रख रहे हैं वहीं घबराय हुए पाकिस्तान ने कहा कि वह भारी अंतरिक्ष के सैन्य करण के खिलाफ है दूसरी तरफ चीन ने सतर्क्ता पूर्वक प्रतिक्रिया दी चीन ने कहा कि उसे उमीद है कि सभी देश बहरी अंतरिक्ष में शान्ती बनाए रखेंगे वैसे पडोसी देश जो भी कहें इसमें दो राय नहीं कि भारत की इस सफलता से पाकिस्तान और चीन में खलबली मच गई है बीरो रिपोर्ट विपक्षी पार्टियां देश के लोकतंद्र को मौझूदा सरकार से खत्रा भी बता रही हैं सवाल इस बात को लेकर उठ रहे हैं कि आम जनता के जहन में इस वक्त किस तरह का प्रभाव पढ़ रहा है इसी पर आज हम चर्चा करेंगे सबी खात मेमान हमारे साथ जोड़ चुके हैं सबसे पहले अपने धर्शों के मुलाकात अपने आज के सभी सम्माले ततितियों से दिली श्रिवास्तर जी हमारे साथ लखनाव स्टूडियो से मौझूद हैं आप प्रभावक्ता भारती जन अब विदेश मामलों के जानकार है और कुछ देवाद समाजवादी पार्टी को रेप्रिजन्ट करने के लिए उनके प्रितिनीदी हमारे साथ इसकारक्रम का हिस्सा होंगे बहुत स्वागत है आप सभी का इसकारक्रम में शामिल होने के लिए शुरौद दिलीव के पास कोई भी ऐसा मुद्दा नहीं है जनता के बीच में चुकी उन्होंने कभी काम नहीं किया चाहे सपा हो बसपा हो कांग्रेस हो अगर जनता के बीच में जाते तो जनता के बीच में सुखदग बाटने का कभी काम किये होते तो मुद्दे उठा ना जानते इनको सीखना चाहिए और मुझे लगता है आपको भी समरण होगा कि इनके ही नेता जी कहा करते थे कि अगर अनुसासन और विपच्छ में काम करना हो तो भारती जनता पार्टी से सीखना चाहिए मुलाहिम सिंग जी ने एक बार सीख भी दी थी इसी तरह से अगर कोई अच्छा काम हो रहा है तो उसकी प्रसंसा करनी चाहिए और कोई ऐसी चीज हो जिसमें लगे कि आलोचना करने वाली चीज हो तो उसे आलोचना करनी चाहिए जब बात जमीन पे स्ट्राइक की बात हो चाहिए अंतरिच्छ में स्ट्राइक की बात हो तो सेना के जवानों की प्रसंसा करनी लेकिन होता क्या है कि तुष्टिकरण की राजनीच से पोसित ये दल लगातार सेना पे सियासत करने का काम करते हैं सेना को कड़गरे में खड़ा करने का काम करते हैं कभी जनाजा क्यों नहीं निकला इसका सबूत मांगते हैं कितनी लासे गिरी इसका सबूत मांगते हैं ये अंतरिच पे श्राइक क्यों हुई इसका ये क्या कारण रहा आपको देश के विग्यानिकों को बदाई देनी चाहिए और सम्रद साली भारत के निर्माण के जो नई दिसा में ये काम हुआ है इसकी प्रसंचा करनी चाहिए चलिए इस्राइड जहां जी हमारे साथ हैं उनसे हम ये समझने का प्रियास करते हैं इस्राइड मंत्री मोदी के आज मेरत में भारत बाशन को आपने सुना होगा उन्होंने साफ कॉंग्रेस पार्टी पर निशाना साथते हुए कि हमारे पास तो नए भारत के संस्कार है कॉंग्रेस के पास क्या है वंशवाद और भ्रस्टा चार देखे अगर कॉंग्रेस के परंपरा की बात की गई है तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगी और मोदी जी का धन्यवाद करते हूं कि नहरू जी को हर भाषण में उन्होंने जिवीत रखा और वाकई नहरू जी अमर थे उनके जो काम थे उससे वो अमर हुए इसी तरीके से अगर हम स्वर्गे राजीव गांदी जी की बात करें तो आज DRDO का सबसे बड़ा गर श्रै जाता है तो वो कॉंग्रेस पार्टी को जाता है कि कॉंग्रेस पार्टी की ही वज़ा से आज हमारे जो विग्यानिक है उनके साथ मिलके टीम के तरीके से काम किया और आज मैं के एक बहुत बड़े पटल पर लाके खड़ा किया तो आफ वाकी बधाई के हगदार है और साथी साथ जो मोदी जी बड़े-बड़े भाशन और बड़े-बड़े मंचों से इबाते कर रहे हैं और भीड को लुभाने की कोशिश करें तो 2014 में ये आपका फॉर्मूला चल लेकिन 2019 में अब लोग आपके काम को नशाब तो आपने ले लिए हमारी सरकार की उपलब्दी थी आज आप आपने डियाडियों के कुछ पूर्व वैग्यानिकों को भी आप से सुना होगा जो एहम उदो पर रहे हैं उन्होंने आपकी सरकार पर तकालीन सरकार पर आरोप लगा है क्या आप लोगों ने इच्छा शक्ती नहीं दिखाई जिसकी बज़े से यह परीक्षन तो चायद पहले हो जाता है दो-चार साल और चिंता और चर्चा का विशे सिर्फ डी आर डी ओ नहीं होना चाहिए या पुलवामा अटैक के बाद जिस तरीके से इन लोगों ने श्रह लेनी की कोशिश की चिंता और चर्चा का विशे क्या यह नहीं होना चाहिए कि किस तरीके से हमारे किसान जो हैं वो पुलवामा मिली लेकिन परदान منतरी जी ने उनके आगे के लिए कुछ नहीं किया बलकि मैं इकाऊंगी कि पाकिस्तान से हमेशा एक ना एक तोफा जो है वो हमें मिलता रहा और जिसके सबसे ज़्यादा मैं इकाऊंगी कि शिकार जो हुए वो सेना के जवान हुएं कि आप परदान मंतरी जी मुझे ये बताएंगे कि कोई भी आरेसेस का एक भी कारे करता जो है वो सेना में जाके भरती हो आओ या जिसने सुछा से बड़ी देश्वक्ती की बाते करते हैं कि क्या किसी ने सुछा से एक ने भी ये अपने तरफ से बात रखी हो कि हम भी है यानि पर मिर्शाद जी एक reaction में इस्वर आपका जरूर लेना चाहूंगा सारी बात आकर सिर्फ शे पर अटक जाती है क्या कि शे किसी को कहीं ना मिल जाए राजने तेक फायदा ना उठा ले जाए और इसलिए जादा चिंता है उस उपलब्ध की चिंता नहीं है जो शायद दो चा कार नहीं किया जा सकता कि जो इस समय सत्ता रूर पार्टी है और जो हमारे वरतमान प्रधान मंतरी हैं वो इसका श्रे लेने की कोशिश करेंगे और मेरे ख्याल से उनकी जग़ा कोई और होता तो वो भी करता है लेकिन जब श्रे की बात होती है तो एक चीज़ मैं कॉंगर राजीव गादी जी को शेयर दे रहे हैं उसी काम के लिए आज़ आज़ आप उसी श्रे को वरतमार प्रधानमंत्री नरेद मोदी के साथ बाठने को तयार क्यों नहीं है भी इसमें दोराएं नहीं है कि जो काम होता है अब आप अचले ये तो स्पेस टेक्नलिजी हो गए ruling class है जो government of the day है जो वरतमान सरकार होती है वही लेती है ना जी तो इसमें नई बात क्या है और अगर नरेंद्र मोधी की जगा कोई भी होता आपने देखा होगा कि 1974 के बाद जब हमने पहला पोखरन विसफोट किया था तो उसके बाद फोटोग्राफ छपे थे इंद्रा गां तो आपको क्या लगता है कि अटल जी और इंद्रा जी वो गड़ा देखने गए थे उस गड़े में देखने को क्या था भाई वो उस मौके पे वहाँ पे जाके खड़े होके फोटोग्र किच्वा के उस बलास्ट का उस विसफोट का श्रे ही ले रहे थे उननेस तो चौरा से की उपर से हिंदुस्तान कैसा दिखता हो राके शर्माजी ने का सारे जहां से अच्छा तो वो वार्तलाब डियाडियो के डियाडियो के चेर्मेंट से क्यों नहीं करा दिया गया इस तरों के चेर्मेंट से क्यों नहीं करा दिया गया जी उसमें देखिए गवर्मेंट चौदा में तब कोई चौराओ नहीं था लेकिं जब प्रधान मोती नरेन मोधी पहुंच गया बैंगलोर उस मौके पे जाके इसरो में बैटे जाके महाँ पे और आपको याद होगा उस समय इसरो के साइंटिस्ट का कहना था की फेलियोर के मतलब असफलता की जो चांसेज है बहुत ज्यादा हैं फर्द करें कि उस समय हमारा मंगल यान असफल हो गया होता जी तो मोधी जी की बड़ी किर्किरी हुई होती है बड़ी किर्किरी हुई होती है तो सहाब जो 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 श्रे लेता है वही इल्जाम लेता है जी और अगर किसी चीज का श्रे आप सतर साल पह से निशाना साथ दिया जाता है एक ऐसी उपलब्दी पर जिस पर गर्व होना चाहिए नाज होना चाहिए मैं ऐसी जैन साब आपके पास आऊंगा क्योंकि आप डियाडियों से जुड़े रहे हैं और आप इस उपलब्दी के सही मायनों को हमारे दर्शकों तक पहुचा सकते हैं सबसे पहले आप ये बताएं सर कि कितनी बड़ी उपलब्दी ये देश के लिए है पहले तो मैं आप के चैनल को दिन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने मुझे बुलाया यह जो उपलब्दी कल हमारे वैग्यानिकों ने हासिल की है यह बहुत बड़ी उपलब्दी है क्योंकि इस से पहले जैसा कि सभी आप लोगों को मालूम है कि केवल तीन बड़े देशों को ऐसी उपलब्दी हासिल थी तो एक सैटलाइट को मार गिराना वास्तों में बहुत बड़ी उपलब्दी है और हम प्रतेग देशवासी को इसके उपर गर्व होना चाहिए कि कुछ सवाल भी खड़े किये गये हैं पूरवरती सरकारों पर डियाडियों के कुछ प्रमुक्षों की तरफ से और साथी कुछ और की तरफ से कि अगर सहयोग पहले सरकार का मिला होता तो यह उपलब्दी शायद दो-चार साल पहले हासिल की जा सकती थी आप इससे सहमत ह है इन विचारों से लेकि इस बारे में तो मैं कोई यू नहीं एक्स्परेस्ट करूंगा इतना ही कहूंगा कि कल हमारे जो पहले साइन्टिफिक एडवाइजर डाक्टर सारस्वत थे हैं जी जी उन्हेंने कहा है कि हमारे पास तो यह इसकी काबलियत जो है पहले भी थी जो अनुपम मिर्शाटी ने सवाल खड़े कि है कि अगर कॉंग्रेस को लगता है कि आजादी के लड़ाई में उसका योगदान था जिसको आज तक भुनाने के प्रयास किये जाते हैं जे एकत्तर की लड़ाई को लेकर आज भी अपनी पीट थपतपाने की कोशिश की जात है तो अगर मौजूदा सरकार की कम्यों को उनकी नाकामी बता कर सवाल खड़े किये जा सकते हैं तो अगर कोई उपलब्द ही होती है तो उसका श्रे मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए तो क्यों अच्छे क्यों नहीं मिलना चाहिए आखिर कोई सरकार कोई भी योजना बनती है कहीं जो मौजुदा सरकार है उसका उसमें किसी तरह का रोल होता है इस जो कारिक्रम है इसके बारे में भी सीदे सीदे ये कहा गया कि छे महने से इसको मिशन मोट की तरह से इस पूरी योजन को चलाय जा रहा था यानि कि छह मैंने पहले सरकार ने अपनी प्रास्विक्ताओं में इसको शामिल किया होगा कोई चीजें अपने आप नहीं होती सरकार ने अगर तै किया कि हम चंद्रेयान छोड़ेंगे तो वो एक सरकार की योजना है ठीक है कल को दूसरी सरकार आएगी वो आगे बढ़ाएगी कोई और सरकार आएगी वो आगे बढ़ाएगी लेकिन कारिक्रम आपकी प्रायरिटी जो मौजुदा सरकार है वो तै करती है और अगर इस अभियान के लिए मौजुदा सरकार ने एक प्रायरिटी तै की एक कारिक्रम तै किया और अगर ये छह मैने पहले मिशन मोड में इसको शुरू किया गया इसके लिए पूरी जो जमीनी इस तर पर जो प्रियोग है उसको करने के लिए कारिक्रम शुरू किया गया तो कहीं कहीं उसमें तारिक हैं भी उसकी उसी के साथ तैय रही होंगी और अगर चुनाओ की गोशना थोड़ा पहले हो गई होती या थोड़ा समय बाद होती तो हो सकता है कि ये तो तारिक पहले से तैची इसका चुनाओ की गोशना से कोई लेना देना छह मैने पहले तो इस कारिक्रम को इसलिए इन तारिकों में ताय नहीं किया गया होगा क्योंकि अंतरिक्ष की किसी भी कारिक्रम के लिए आपको एक समयबद और जो भी जब आप एक प्रियोग कर रहे हैं तो एक समयबद आपको कारिक्रम बनाना होता है उसमें सब कुछ पूरो निर्दारित होता ह और ऐसे मैं आपने पहली बार पहले जो हमें ये भी देखना होगा जिन दूसरे तीन देशों के पास ये टेकनलोजी है ये ख्षमता है उन्होंने अपने पहले प्रियोग में सबलता नहीं हासिल की भारत ने अपने संसादनों के बूते पर अपने जो एंटी सैटलाइट जो मिशाहिल है उसके जरिये हमने बिलकुल पहले प्रियोग में सबलता हासिल की और इस पर अगर प्रधान मंतरी ने कहीं अपने कारिकरम में अगर ये कहा होता कि ये बीजेपी की सरकार ने किया ये मेरी सरकार ने किया या हमने इसके लिए हमारी पार्टी ने कोई योजना ब पक्ष में हैं उनको देश के लिए गर्व की बात को भी राजनेतिक नफे नुकसान के तराजू में तोलना चाहिए बहुत दुरुआ गया है कि चुनाओ में हम खुरसी पाने के लिए हम हमारे राजनेतिक दल इसकदर बेसबर हो गए हैं इसकदर सारी जो परमपराएं मर्या चाहिए और जो देश के पृति जो संबान के भावना है उसको ताक पर रखके हम लोग अपनी बात करने लगे हैं कि इस पर भी सवाल उठने लगे हैं इस पर भी आलोचना होने लगी इस पर भी ब्यंग कसे जाने लगे कि आप एक तरफ आप बदाई दे रहे हैं इस कारिक कस सकते हैं इस तरह क्यों लब्दी पर भी तो आप आपका चिंतन क्या है आप कहां सूचते हैं आप देश के लिए कितने गंबीर हैं आप देश की जो इस तरह की देश को आगे लेगे ये पूरे देश के लिए जम्वान की बात है और वोट चुनाओ तो तीन मैंने बाद अचुनाव का सारा माहल खत्म हो जाएगा, नहीं सरकार आ जाएगी जिसकी भी होगी। लेकिन ये जो गर्व का च्छन है ये देश के लिए आगे अगले दस्वी साल तक याद करने वाला क्छन हो। जहां जी, जवाब दीजे। से हर बात को जोड़ा जाता है, क्या मोदी जी ये भी बूर गए कि सस्ती लोग प्रियता हासिल करने के लिए, वो कोड अफ कंडक्ट का भी उलंगन कर रहे हैं, अगर देखा जाए तो आज उन्हें ये और आप देखी कि ये सिर्फ मैं कैमरा पे बैठके नहीं बोल रही हूं मैं आपके चैनल पे बैठके नहीं बोल रही हूं, इसमें चुनाव आयोग ने भी जो है, वो मोदी जी से जवाब मांगा है, तो आप सस्ती लोग प्रियता हासिल करने के लिए सवाल आपने आपने पर्टी अद्धक्स नहीं पूछा, मुझे बोलने दीजे, मैंने बहुत खाते में हम पहुचाएंगे, यह कोड ऊफ कंडक्ट नहीं है, या दर्श अचार संजिता का उलंगन नहीं है, यह आप चुनाव आयोग से पूछी है कि क्यों जवाब नहीं है क्या, कोई, कोई, कोई उलंगन नहीं हुआ है, अगर उलंगन वहाता तो आप जवाब नहीं आज बैटके चुनावायों से जवाब लेकर आओ इस पर आप जवाब ना दीजेगा जब राहुल जी बैटकर बहातर हजार की नियाए योजना की गोशना करते हैं तो मीडिया वालों को भी ये बाद चुपती है और साथी साथ जो सरकार में बैटे हुए लोगे चुनावी जेला में जिस तरह के सब्स्वाब दिखाए जाते हैं तो आप पूरे ब्लूप्रिंट के साथ आना चाहिए था बैंक ऑफ इंडिया के मैडम सुनत लिजे इस बात की तदीक करते हैं इस बात की तदीक करते हैं नहीं आप मुझे बोलने दी आपने सवाल किया मुझे आप जिस गुना कर रहे हैं यह अच्छा था कि हर बात की बड़े बड़े जारे और जुमले चुना अचार चाहिए था कि दोहाई आप दे रही है उस पर सवाल तो उठेगा ना अगर आपको निया देना था तक्रीबन पचास वर्सों तक आपका शाचन रहा उस वक्त आपको तो मैडम आपको भी सवाल उठाने से बचना चाहिए ना इसलिए तो मैं सवाल कर रहा हूं कि उसी रास्ते पर तो आप भी चल रहे हैं जिसको लेकर दूसरे पर सवाल ख़ले कर रहे हैं इस बाद का जवाब दीजिए आप एक तरफ आपको ये बात बुरी लगती है कि क्य कौन से वाला मुझे अबाद यह जो कल एक बड़ी उपलब्दी हासिल की है देश ने अंतरिक्ष में अगर यह मिशन एक परसेंट भी अगर फैल हो जाता है तो इसकी नाकामी किसको दोराई नहीं है कि देश के लिए गौरव का विश्य है कि देश के लिए गौरव का है और अगर हमारे वेग्यानिक काम करें तो आज हम यहां कई बैट के आप और हम इतनी दूरी से भी लाइव डिबेट लोगों के बीच हम लोग जा सकते हैं तो आप यह बात मत कहिए और हर चीज देश बक्ती देश द्रो मोधी जी की उपलब्दी इससे जोड़कर देखन की जरूरत नहीं क्या मैं दो तीन बातों के जवाब लेना चाहूंगी जो हमारे बीजेपी के पैनलिस्ट बैटे हुए जब किसान आत्मात्या करता है तो क्यूं नहीं बोलते के मोधी जी है तो मुमकिन हुआ जब छोटी छोटी बच्चियों का बलातकार किया जाता है तो क्यों नहीं कहा जाता है कि मोधी जी जी है इसलिए मुमकिन हो रहा और जब हमारे जवाण सेना के शहीद होते हैं तो तब क्यों नहीं ये बात कही जाती कि इसाप मोधी जी के राजने हुरा है और जब बेरोजगार जिनको दो करोड नौपी देने का बाता किया था लेकिन जो आप सवाल उठा रहे हैं उस पर अनुपा मिश्चाजी एक रेक्शन में आपका दरूर चाहूंगा ब्रेकपर जाने से पहले इसरा जहां जी जगा बांध के नहीं रख सकते इसरा जहां जी स सुनिया मैडम आपके जो सवाल हैं उन सवालों को जवाब बीजेपी के प्रवक्सा देंगे लेकिन जो नहतिकता की दोहाई आप दे रही है ना उस पर आप पर भी सवाल उठते हैं तो आपको भी जवाब देना पड़ेगा अनुपा मिश्चाजी सवाल हमारा ये है कि पचास साल से ज्यादा शासन आप कर रहा तो आपको इसकी नाकामी स्युकार करनी चाहिए अगर आप बहत्तर हजार रुपए देने की बात करते हैं आपकी आपकी पिछली सरकार में देश के जाने माने अर्फशास्ती प्रदानमंत्री कहते हैं कि हमारे हाथ में कोई जवा पाया मेरा कहने का मतलब यह था कि जब मैं नहरू जी और इंदरा जी और राजीद फिसी बात कर रहा था तो मेरा मतलब दो 77 संग्राम आजदी और 1970 की उन्हारी था मेरा कहना था कि इस बात को मान रही है कि बहुत बड़ी उपलब्दी हुई है वाग्जानिकों की बहुत एक पार्टी को चला जाएगा अच्छा मुझे कहने तो दीजे मुझे कहने तो दीजे तो मैं कह रहा हूँ कि जिस को आप लोग उपलब्धी बता रही हैं और जिस उपलब्धी के लिए आज से सतर साल पहले आप नहरू जी को केड़िट दे रही है चले ठीक है आज से तीस स एक दुश्परिणाम भी हो सकते हैं वो यह जानते हुए कि इसका इंटरनाशनल इसका इंटरनाशनल क्रिटिसिजम भी हो सकता है अगर उसने एक फिक मतलब आप नहरू से लेके राजीर तक सबसे शेयर करने के लिए तयार है और जब मोदी की बाद आ रही है तो आप कहने नहरू जी के योगदान के जिनाई कर सकता है ना राजीर जी के ना इंद्रा जी के लेकिन वर्तमान प्रधान मंत्री के योगदान को सिरे से खारिज कर देना यह अपने आप में थोड़ी सी असहच कर देने वाली इस्थिती हो जाता है मिशन 2019 की जिसको लेकर सभी राजनितिक पार्टियां आकरामक मोड में आ चुके हैं आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो चुका है लेकिन राजनीत के चक्कर में कहीं न कहीं हमारे राजनितिक दल कुछ इस तरह के सवाल भी ख़ले कर देते हैं जिस पर देश सोचने को म सब ही खास मेरे साथ बने हुएं समाझवादी पार्टी को रिप्रिजेंट करने के लिए विन्य कुमार सिंग जी भी हमारे साथ इसकार्क्रम में शामिल होने के लिए लेकिन उससे पहले दिलीब स्रिवास्ता में आपके पास आ Fen storms दे रहा है और हं ऑंडुस्तान सवाह槻 में स्रे दे रही है. ये तो दरर्ण राजनेतिक इच्छा सक्ती है कि आप क्या निड़ने लेना चाहते हैं। दर्ण राजनेतिक इच्छा सक्ती के बल पर सेना के जवान भी अपने दुस्बन देश की जमीन पर जाके स्राइक करते हैं, आप प्रस्टन चिनन था दुतियों प्रदान मंत्री लाल बाहदूर सास्त्री जी ने दिल्ली की याता यात विवस्ता समालने के लिए संग के संस्वकों को आप मंत्रित किया था ये संग के संस्वकों का इतिहास रहा इस रज्जाह जी नहीं जानती तो इनको पहलेना चाहिए इस पर भी तो ध्य वादियों का महिमा मंदन करते हैं किस परकार से साहब और जीज आतंग वादियों के नाम के आगे लगाने का काम करते हैं ये तो इनका महिमा मंदन करने का तरीका ये जो इस्ता जानी ने सवाल उठाया उठाया उनका ये कहना है कि बीजेपी अगर किसान आत्महत्या करता है तो उसकी जवाब और की जवाब कर जूब कर रहा हैं की गरीबों को आवास मिला प्रदान बंत्री अवाद डेड़ करोंगा जदा प्रदान जो राहूल जी भी आज उसे इसमरण कर रहे हैं, इनको याद देना चाहूंगा, क्यों नहीं आपने गरीबों को आवाज देने का काम किया, क्यों नहीं उन्हें रोटी देने का काम किया, क्यों नहीं आपने गरीबी हटाने का काम किया, आज आई उस्मान भारत योजना, जो पूरे विष्व की सबसे बड़ी योजना है. यह क्यों नहीं आप लेके आई? क्यों नहीं आप ने सwiąचाले हो का निर्मा尤न के गरीब algorithms का निर्मान क्यों थे श।ट की नहीं तो पाइस नें. है दर्शार क्षाइब से और लेने का आधार क्या होना चाहिए अगर किसी एक काम कढ़ते हैं आपको मिलना क्षे तो इसी काम करें किसी दूसरे को क्यों मैं आउगा मैं आपके पास भी आउगा देश की जनता जनारदने वो सब समझती है अब आप लोग यह समझना बिल्कुल बंग कर दीजे कि जनता मूर्ख है आप जिदर हाकेंगे उधर वो चल देजी ऐसा नहीं है दोजार उन्नीस चल रहा है तो थोड़ा सा धैरे रखे कि राजनें तेख नुकसान हो गया ढिया है गर्भ सार्वा कि असवी हमें गर्व है चो यह यह अद्व की शचान들 असका वाज़कर निए यह बहुत बड़ा कार्य है जो आज हम विस्व के चोथे नंबर पे आज आज हम खड़ा हुए है तो है लेकिन बात तब उठती है कि आज चुनाओ का समय है अचार संगिता लागू है पूरे देश में आप आपको अगर देश को इस उपलब्धी को बताना था तो बताय होते मैं यह नहीं कहता हूं बताया है यह देश की उपलब्धी है या किसी पार्टी की उपलब्धी है नहीं नहीं यह देश की उपलब्धी है और मैं इसको देश की उपलब्धी मानता हूं मैं मोदी जी की भी उपलब्धी मान लेता हूं तब मानूंगा उपलब्धी जब वो और इनके ही नेरे के द्वारा, उन्हें बसों के द्वारा, उन्हा आतकवादियों के आगे जोग दिया गया है, एक हजार किरो बिस फोटर हमारे देश में कहां से आए, इसका सरे कौन लेगा साहब, यह तो बताईए, इसका सरे कत्तरी लेने के लिए तयार नहीं है, आज चुनाओ का समय है, हमारा देश बेरोजगारी से जूज रहा है, तीन मतिमाही का जो आकड़े है बेरोजगारी का, आज वह थारा महीने हो गया, उसको भी पटल पर लाया नहीं गया, इन सब चीजों का सरे कौन लेगा, इनको आप जब नहीं लेते हैं, नाकामियों का सर है, बेग्यान को के अच्छाई कसरे, आपको लेने का हक नहीं है, कभी आप महत्मागादी का चाहिए, तो महत्मागादी हो जाएगे, एरेस्टाइक के जाओ पहले सबूत ले कर आओ, इसलिए सबूत की मांग की जाती है, मैं गोविन जी एक रिएक्शन इस पर आप, आप इसको भी होना चाहिए, समाजवादी पार्टी समेथ, हिंदोस्तान के एक एक नागरी को गर्व होना चाहिए, और कहीं इस पर सवाल उठाकर आपको नहीं लग रहा है, कि इसकी जादा ब्रेंडिंग करने का प्रयास और जादा फाइदा पहुचाने का प्रयास ये विपक बदाई देने की बात है, देश को बदाई देने की बात है, वहां तक सिमित रहते हैं, तो शायद बीजेपी के लिए ये इतना बड़ा चुनावी मुद्धा नहीं बनता, लेकिन विपक्ष ने जिस तरह से इसको तूल दिया है, जिस तरह से इस मुद्धे को लेकर सारे र आजनेती गलाब बीजेपी के पक्ष में जाता हूँ दिखाई दे रहा है, क्योंकि देश में एक तरह से जो रास्ट्री ता के लिए, जो खास वर पर पाकिस्तान से हमारे संबन्दों को लेकर जस तरह का एक तनाव लोगों के मनो मस्तिश्क में है देश की जनता के, उस मे ये घटना भी देश को देश के परती आस्थावान और देश के परती गैर जिम्मेदार तबकों में बाटने का काम करती है, और विपक्ष जब सवाल उठाता है तो विपक्ष के लिए जो देश के परती आस्थावान तबका है, वो विपक्ष से दूर होता जाता है, और चिंता होती है या चीन को चिंता होती है पाकिस्तान में एक उचेस्तरी बैठgt बिलाई जाने की चर्चाएं तक सामने आने लगती है तो ये दिखता है कि इस घटना का वैश्विक राजनीती पर वैश्विक जो शक्ति संतुलन है उस पर किस तरह का असर पढ़ने वाला है, किस तरह का असर पढ़ा है चले बिलकुल ऐसी जाएं साथ, अच्छे जी एक सेकंड का समय दे जाएं, जी विना जी अपनी बात पूरी कर लिए जाएं अगर इस उपलब्धी को भारत की इस उपलब्धी को आपको पब्लिक डोमेन में ले आना था इस चुनाओ के समय में, तो इस रो के चीप को ले आते, डियाडियों के अधिकारियों को ले आकरके, उनके द्वारा इस चीज को बताने का प्रयास करते, आप ले करके जंडा के समय में ले करके, बारत के उपलब्धीयों को ले करके, आप अपने तीम के द्वारा कहके, आपने उनका सुना नहीं हमारे टीम के द्वारा कहते हैं, तो तो कस्ट नहीं होगा, यह चुनाओ आए आप लिए जिए और इनी के गडबंदर के नेता बताती है, ट्विट करक का ट्विट है कि उन वेग्यानिकों को भी बुलाना चाहिए यह किस प्रक्षाइब ने का तीर पार्टी असराब है प्रस्टिचिन लगाने का ले लोंगे गर्मा मैं पुनान मंशी के द्वारा है कि जनाजा के मैं निकला देता है क्या आजम भारत का प्दान मंत्री काता है की बाफ तो सभी राजनितिक दलों को सोचनी चाहिए कि भाशा का स्थर जितना गिर्दा हुआ जा रहा है राजनीती में इसको गर्थ प्रक्षाब में गर्थ बात का काम कर रहा है माफ कीज़ेगा बड़े दुख के साथ ये बात कहा पड़ पार गये लेकिन मुझे इस बात कभी तो जवाब दे दीजे कि चुनावी बेला 2017 में भी थी अधूरी पड़ी मेट्रो का उद्गाटन करने की चिंता सता गई थी तब इस बात की चिंता नहीं आई थी कि शुरू तो हो जाने देते फिरम फीता काट लेते अगर मौका मिलता जनता दोबारा देती अचार अच्छा जी फिर से देख लिए अचार संगिता सुरू होने के पहले खुलों ने उद्गाटन किया था जिसको चुनाव में इन्हों ने कहा तब बनाई ही नहीं था अचार संगिता सुरू है तो हम भी कह रहे हैं हम भी तो यह कह रहे हैं कि मेट्रो में सफर का अनंद आपको कब करने को मिला यह गुमा फिराकर जो आप लोग यह दूसरे से अचार संगिता का उलंगन नहीं है क्या जवाब दीजे किस चीज की अगर कोई यह कहता है आचार संगिता के लागू हो जाने के बात कि आगर हम सब्ता में आएं तो हम बीश वीज़ी देश के गरीबों के एकाउंट में बात्ता रुदार रुपए साला ना डालेंगे अरे तो चुनावाई यह जवाब क्यों नहीं मांगा मैदम आप वही तो दिक्ता करना कि आप सुबोत मांगने लगती हैं कि जाओ इसे सुबोत लेकर आओ मैं दोबारा आपके पास आउगा भी दोबारा आपके पास आउगा नाथिक्ता की बात सिर्द दूसरों पर फोड़ी आप लागू करता हैं लगवंus आपने पुल्वामा की बात अभी की विने कुमा जी मैं आप सही सवाल कर रहा हूं आपने कहा कि पुल्वामा में अटैक हुआ हमारे जवानों की शहादत हुई देश में जो भी सरकार है उसको इस नाकामी का जिमा लेना चाहिए लेकिन अगर एर स्ट्राइक होती है तो उसक आप यह भी नहीं कहते हैं लेकिन कहना सब कुछ आते हैं है और अच्छा नेरा था और हमने जो है जब आप दिया पाकिस्तान को तो बिलकुल मिलना चाहिए उसका सरे सरे यह सुबूत कौन था यह सुबूत कौन मांग रहा था देखे सबूत तब लोगों ने कहना सुरू किया जब आप आ करके उसको पबलिक डोमेन में यह भारत के राश्टिय सुरच्छा से जुड़ा हुआ मामला है इसको लेया करके आप पबलिक डोमेन में लेया करके इस इतने बड़े कारी को आप बहुत छोटे तरीके से जब काम करेंगे अब मादारी के तरह से लेया करके इसको लिए बहुत बड़ी बात है इसको पर जाए जब आपके आपके पास भी आ रहा हूं मैं आपके पास बहारा हूं लेकर एक सवाल काफी देर से बैठे हुए है ऐसी जैन साब से भी एक सवाल लेना चाह रहा हूं एसी जैन साब मेरा सवाल आप से यह है कि पॉलिटिकल पार्टिया तो ठीक है उनका अधिकार है कि वह राजनीती करती है हर मुद्दे पर और हैर लुक जाए लोकतंद्री परवाशा आप में बताएं आप लोकतंद्री परवाशा मत बताएं मेरा सवाल एसी जैन साथ रही है वैसे ही विपक्ष भी करें तो वह पॉसिबल नहीं है वह भी डियाडियों के पूर बैग्जानी करें उनको भी अपनी बात रखने का मौका त यह भी ठीक नहीं है लेकिन ऐसी जैन साथ मेरा सवाल आपसे है कि यह जो कल मिशन भारत ने सफलता पूरवा कर एक बड़ी उपलवदी हांसल की है इस तरह के मिशन के फ्वेल होने का खत्रा कितना बड़ा रहता है और साथी एक चीज यह कि पहली बार में अगर इस तरह का मिशन सफल हो जाता है तो यह कितना बड़ा एतिहासिक पल है किसी भी देश के लिए देखिए यह मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि जिस सैटलाइट को हमने मार गिराया है वो सैटलाइट उस 300 किलोमीटर के और्बिट में 28,000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गूम रहा था यानि 7.8 किलोमीटर पर सैकंड की स्पीड से गूम रहा था इतने हाई स्पीड से गूमने वाले टारगेट को गिराना और कितनी बड़ी उपलब्दी है यह तो हम खुदी समझ सकते हैं क्योंकि इसमें अगर मिली सैकंड के भी से भी कम का फेलियर हो हम टारगेट को मिश कर जाएंगे और इस कारिये को करने के लिए हम अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी एक्यूरेसी और कितनी सिंक्रोनाईजेशन और कितने परफेक्शन की जरवत है क्योंकि एक स्टेशनेरी टारगेट को गिराना जो है वो अलग बात है और एक बहुत हाई स्पीड से घूनते व होने के चांस भी हो सकते हैं कोई असी कोई भी दुनिया में कोई भी चीज परफेक्श तो नहीं है तो मैं समझता हूं कि यह बहुत बड़ी उपलब्दी है इतना एक्यूरेट और इतना इसको जानना चाह रहा हूं कि आप हमारे दर्शकों को इसका जवाब दें इस तरह क कि अगर कि आपको बोल दिया कि कोई एक ऐसा मिशन कीजिए आपने फौरण देस दिन के अंदर पूरा कर दिया ऐसा होता है क्या नहीं यह तो तो देस दिन तो नहीं Anne इसमें तो पूरा सिस्टमेर्ट przypadली और मेटिकयलमी काम करना पड़ता है और मेलिसे एक व्गयानिक शैक्रों कि थाधात में व्गयानिक रहते हैं इनका यह जै और फिर एक total project को execute करना, तो यह तो बहुत बड़ा काम है, इसमें 10 दिन का तो कोई नहीं है, यह तो इसमें तो काफी time लग सकता है, और पहले बार में सफन होना यही एक बहुत बड़ी बात है, तो मैं समझता हूं कि इसमें कोई इसको कोई underestimate करने की जरवत नहीं है, कोई भी कि किसी को भी और मेरिख्याद से कोई देशवासी करेगा भी नहीं, यह तो एक बहुत बड़ी उपलब्दी है, जिस पे हमें इस्टरा जाहिए, और इस्टर जाहाँ जी, आप समर्थन कर रहे हैं, जैन साब की बात का, कि इस बड़ी उपलब्दी को आप इतने आसानी से नकारिये मत, कि इसमें कोई दोरा आई नहीं है, जैसे मैंने पहले भी का कि हर भारती के लिए बड़े गौरव का विश है, लेकिन सारी बात क्या देश द्रो, देश बक्ती, इंद्रा गांदी जी और मोदी जी तक आकर रुख जाएगी, और जहां तक बात की गई, आपको बताना चाहि का मिखनी ने पुराने सब्सक्रीकों रहीकिन numar Sea के लुख अच्रादी जीक मैंने लूदह लेकित कि लेकि उखरी के लिए इस हां सिधा कर चुनाव का तुनाव का तुनाव है इस तरह से आप लोगों की आवाज नहीं पूर्ट पारी ना एक साथ बोलेंगे तो कुछ समझ नहीं है तो आपके साथ आंकर बनके बैठे हुए अरे महतरमा महतरमा हम आपकी पीड़ा समझ सकते हैं हम समझ सकते हैं मुझे बताइए मुझे आप बताइए कि मैडम सुनिये न चुनावी बुखार यह चुनावी तनाव जो है वो बोदी जी और आरेसस के चेहरे पर बिल्कुल साथ दिख रहा है है अगर आज हम मेरट की बात करें हैं हम तो विजाजरी प्राफ्ट कर रहे हैं इसलिए पर पदान मुझे प्लीज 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 आप आप किसी गलत स आप लोग भी चुनावी दिशा को टाय करने लगती है आप विशा पर जवाब नहीं देती है अनुपा मिश्रा जी आप नहीं लगा कि असल हकीकत यह है कि आज की सारीक में राजनिस्तिक दल कोई भी हो सबकूर सबसे पहले चिंता है अपनी राजनिती चमकाने की इतना चीखने की जरूरत नहीं है अनुपा मिश्रा जीब यह जिस तरह की सियासत देखने को मिल रही है क्या कहेंगे क्या आपको नहीं लग रहा है कि आप देश के हिट से जुले मुद्दे भी साइड हो जाते हैं जहां पर अपनी राजनिती चमकाने की बात हो दल कोई भी हो मुद्धों पर बात हीनी हो रही है मुद्धों पर बात हीनी हो और यह सब्सक्राइब ये पर आपका नाम लेकर सवाल करता हूं तो आपने भाविश्वानी कर दी जंता पर शोड़ दीजे अनुप मिस्टरी एक फानल रेक्शन चर्चा के समापन का भी वक्त है अपनी राजनी की सब्सक्राइब अच्छे जी मैं यही कह रहा था कि राजनी तो खेर कमो बेश हर जगा ऐसी होती है लकिन कुछी चीजें जो हम मिस्टरी जा रहे हैं जैसे 50 के दशक में यही कारणावा अमरीका ने किया उसकी बड़ी नंदा हुई साथ के दशक में यही कारनावा रूस में किया उसकी बड़ी निंदा हुई दो हजार साथ में यही काम चीन ने किया तो पूरी दुनिया ही जैसे चीन पे तूट पड़ी कि साथ आप में बड़ा खराब काम किया है और चीन में आपने जो अंत्रिक्ट में इतना मलबा फैला दिया है इसका क्या होगा लेकिन हमने ना सिर्फ उसको लोर अर्थ और्बिट पे ऐसे मारा कि हमारा सारा मलबा लोटके प्रत्वी पर वापस आ गया तो जो चीज़ देखने की है कि जिस काम के लिए इन महाशक्तियों की इतनी निंदा हुई 24 घंटे से ज्यादा बीच चुका अभी तक दुनिया के एक भी देश ने भारत के इस कदम की निंदा नहीं किये हाँ तो जिस मुद्दे पे हमारी सरकार को हमारे वेग्यानिको को हमारे देश को पूरी दुनिया का साथ मिल रहा है दुर्भाग ये है कि उस मुद्दे पे हमारे अपने ही देश में लोग लगातार उसमें एक दूसरे की टांक खीचने में लगी हुई है और ये और कुछ नहीं ये विपक्ष की असुरक्षा की भावना को दिखाता है और कहीं न कहीं इस बात को साबित करता है कि विपक्ष मुद्धो को लेकर उनके पास कमी पार रही है लेकिन उस दिन का इंतजार भी कीजिए देश की जंता को अगर आप लोग इश्राजना जी जनार्दन मानती है ना तो फैसला उन पर छोड़ दीजिए इतना तो कम देकम बरोसा करिये ही ना अब चांचा के समापन का वक्त है वक्ति से जादा इजादत नहीं देता है बहुत शुक्रिया आप सभी महमानों का हमार साथ इस कार्कम में शामिल होने के लिए लेकिन सवाल इसी बात को लेकर उठ रहा है कि कोई उपलब्धी जो देश की होती है वो किसी एक पार्टी की कै कैसे हो सकती है क्या ऐसी बड़ी उपलब्धी को लेकर सवाल देश के भीतर उठने चाहिए परिशानी तो ऐसे परोसी मुलकों को होनों चाहिए जो हिंदस्तान की पीट में हमेशा चूरा भोकने का काम करते रहें उनकी बॉक्राइट तो समझ में आती है लेकिन देश के भ कर दो